मानने सदस्यकन नियम 3 से उनके अधीन मामलो को सभा पटल पर रखा जाएगा जिन सदस्यों को नियम 3 से उनके अधीन मामलो आज उठाने में अनुमति दिये उन्हें सभा पटल पर रखने के चुकें वे 20 मिनिट के अंदर अपने पाट को वेक्तिकर रूप से सभा पटल पर रख सकते हैं आईटर नमबर 18 राश्पती के अभी वाशन पर धन्यवाद प्रस्ताव स्री अखलेश यादो जी है मैं अध्यजी का धनबाद याद याद ने शुटता है ड हैं कि भूरे नींगग लेंगेद साह्ञाएर लोग्लिजिम इस पूरे से आंगेद़ क्रेचल मुझाले भूर्ट टो अद्देश महुदै मैं सबसे पहले आपका धन्हेबाद देना चाहता हूं कि आपने मुझे अपनी पार्टी की तरफ से राश्पती जी के अब राशन बोलने का मौका दिया है अध्यक जी सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों लगातार अपनी बात रख रहे हैं मैं सबसे पहले अध्यक जी आपको और आपके साथ साथ सभी चुने हुए सांसों को मैं बढ़ाई और शुपकामनाई देना चाहता हूँ साथी साथ मैं सबसे पहले देश के उन सभी समझदार और इमानदार मद्दाताओं को धनिबाद जिन्होंने लोग तंत्र को एक तंत्र बनाने से रोगा चुनाओ के समय पर देश जी ऐसा कहा गया कि चार सो पार मैं समझदार जन्ता को फिर एक बाद धनिवाद दूँगा और मैं कुछ कहना चाहता हूँ कि आवाम ने तोड़ दिया हुकूमत का गरूर दरवार तो लगा है पड़ा गमगीन बीनूर है पर अद्देश मौदे दरवार तो लगा है पर बड़ा गमगीन गमगीन बीनूर है और पहली बार ऐसा लग रहा है हारी हुई सरकार ब्राजमान है जन्ता कह रही है चलने वाली नहीं सरकार अद्देश मौदे जन्ता कह रही है चलने वाली नहीं ये गिरने वाली सरकार है और क्योंकि ऊपर से जुड़ा कोई तार नहीं नीचे कोई आधार नहीं अधर में जो है अटकी हुई वो तो कोई सरकार नहीं दरसल पूरा इंडिया समझ गया है कि इंडिया ही प्रो इंडिया है इस शुना में इंडिया इलाइंस की नेतिक जीत हुई है ये पीडिया इंडिया की सकारत्मक राजनीत पॉलिटिक्स जो पॉजिटिव है पॉजिटिव पॉलिटिक्स की जीत हुई है ये इंडिया पीडिया की सोशल जेस्टिर मुहिम की विक्ट्री है 2024 का पड़ाम हम इंडिया वालों के लिए जिम्यदारी से भरा पैगाम भी है और अगर नहीं यूं कहें है अद्रेक्ष मौद है कि 15 एगस 1947 अगर उपने वेश्च राजनीज से आजादी का दिन था तो 4 जून 2024 देश के लिए संपर्टाइक राजनीज से आजादी का दिन राख ये संपर्टाइक राजनीज के अंत और संपर्टाइक राजनीज की शुरुआत है जहां संपर्टाइक राजनीज का अंत हुआ है वहीं संपर्टाइक राजनीज की शुरुआत हुई है अद्देश मोदे कहने को सरकार ये कहती है कि ये फिफ्त लाज़स्ट एकॉनमी बनगई है और जीडी बी के मामले में फिफ्त वर्ल्ल की एकॉनमी बन गई है लेकिन अद्दैक्ष मोदी ये सरकार क्यों छिपाती है कि अगर ये हमारी सबसे लाजेस्ट एकॉनिमी अगर हम पांच में नमबर पर है तो हमारे देश की पर केमपिटा इंकम प्रतिव्यक्ति आए हमारे किस स्थान पर पहुँची है और हम लोगर तद्दैक्ष मोदे देखा है कि अगर दिल्ली की सरकार ने कहा होगा कि पांच ट्रिलियन डॉलर की एकॉनिमी बनेगी तो जहां से पधान मंती जी चुन करके आते हैं वहां का प्रदेश के सरकार भी कहरें कि हम वन ट्रिलियन डॉलर एकॉनिमी बना लेंगे देश की एकॉनिमी कहां पहुँच गई पर केपिटा इंकम क्या है लेकिन गर उत्रप्रदेश की एकॉनिमी को अगर वन ट्रिलियन डॉलर की एकॉनिमी बनना है तो कम से कम 35% की ग्रोथ चाहिए मुझे नहीं लगता है कि 35% की ग्रोथ उत्रपदेश पाप आएगा हम हंगर इंडेक्स में कहां खड़े हैं नीचे से कहां हैं जो फिफ्ट लाजस कॉनिमी की बात कर रहे हैं वो इनेक्ट्विटी के परामीटर पे कहां खड़े हैं वो हैपिनेस इंडेक्स में कहां खड़े हैं और जो लोग चुनाओ को अपने तरीके से मुड़ते हैं मैं उन्हें कहना चाहता हूँ कि अद्धेश मुड़े इस चुनाओ के परणाम ने तोड़ने वाली राजनीत को तोड़ दिया है और जोड़ने वाली राजनीत की जीत हुई है इस चुनाओ में दन धन चल भल की नकारातं राजनीत के शिकस्त हुई है ये चुनाओ जो उदेश का हुआ ये सकारात राजनीत का नया दोर शुरूआ है इस बार प्रो कॉंस्टिशन वालों की जीत हुई है हम मानते हैं संविधान ही संजीवनी है उसी की जीत हुई है ये संविधान मन्थन में संविधान रशकों की जीत हुई है अब उपर से नीची के राजनीत का अंत हो गया है अब नीचे से जो समाज की जो आवाज उठेगी वही राजनीत का आधार बनेगी मैं कहना चाहता हूँ कि देश किसी की विक्तिकत मैंत्वकांशा से नहीं जन अकांशा से चलेगा मतलब अब मनमर्जी नहीं जनमर्जी चलेगी इस चुनाव का बड़ा पेगाम ही है अधेश मोदे बहुत सी बातें हुई है अगर उत्त प्रदेश की बात नहों क्योंकि अधेश मोदे सबसे बड़ा प्रदेश जाह है उसने हर बार दूसे दल को समर्थन दे करके सरकार बनाई मैं उन्हीं लोगों से कहना चाहता हूँ कि लोग क्यूटो की फोटो लेकर बनारस की गल्यों से लेकर के गंगा जी तक ढून रहे हैं उनको लगता है जिस दिन मा गंगा साफ हो जाएंगी शायद उस दिन कहीं क्यूटो उसकी गोद में कहीं मिल जाएगा बनारसी लोग चाहते हैं कि कोई गंगा जी के भी तल में उतर कर उसका दर्द भी जाने उत्तर प्रदेश की जनता का बस यही आग्रे है कि जिस गंगा जल को हाथ में लेकर सच कहनी की कसम खाई आती है कम से कम उस गंगा जल से तो जूट ना बूला जाए जहां विकास के नाम पर खरवो रुपई की लूट का राच खोलते भर्ष्टाचार के गड़े प्रदेश का नाम खराब कर रहे है वहीं पहली वारिश में ही टपकती हुई च्छत और गिर चुकी स्टेशन की दीबार बेहमानी की निशानी बन गई है अद्देश मौदें विकास का धेडोरा पीटने वाले इस विनाश की जम्यदारी कब लेंगे और रही सचे विकास की बात तो हमने जो सड़क बनाई उस पर हवाई जाज उतरे थे और उत्तवपदेश की मुख्य नगरी में सड़कों पर नाव उतरी है और अब ये बारिश और हो जाएगी तो नाव से भी चलना पड़ेगा यही स्मार्ट सिटी के जुम्ले का भी हाल है ना तो जाम से छुटकारा मिला ना बन्यादी सुब्धाओं से कोई निजात मिली ना कोई बन्यादी सुब्धाओं मिल पाई है मुझे याद है देख्श मौदे देश के प्रधान सांसर जी ने अनाथ पश्चों के बारे में बहुत कुछ कहा था आनाथ पश्चों की समस्या से छुटकारा दिल्वाने के लिए कव वादा किया हुआ लेकिन कई चुराव बीद गए है अभी तक गन्ये का भुकतान दो हफ़ते का वचन जो दिया था कहां दिया था अब तो वचन देने वाले को भी याद नहीं है हर बात को जुमला बना देने वाले लोगों के उपर से जनता का भरोसा उड़ गया है इसलिए बहुमत की सरकार नहीं है ये सहयोग से चलने वाली सरकार है डेबल इंजन की नाम पर उत्तर प्रदेश को टकरहाट के सिवा कुछ हासल नहीं हुआ है उत्तर प्रदेश में प्रहुत्व की लड़ाई दो लोगों को आपस में लड़ा रही है लेकिन उसकी मार जनता को सता रही है पिछले दस सालों की उपलब्दी वस इतनी रही कि एक सिच्छा परिच्छा माफिया का जनम हुआ अद्देश मौधय जिस समय चुनाओं में थे और उत्तर प्रदेश में वो हलात देखे हैं कि नौजमान जब भी तयारी करकर के जाता था और परिच्छा दे करके लोटता था तो उसको पता लगता था कि पेपर लीक हो गया और उत्तर प्रदेश में केवल एक पेपर लीक नहीं हुआ है जितनी भी परिच्छा हुई है सब पेपर लीक हुए है केवल उत्तर प्रदेश ही नहीं मेमानी ने संसत की तरफ से सुन रहा था कई ऐसे प्रदेश हैं जहां पर परिच्छा हैं देने तो बच्चे गए लेकिन वहाँ भी पेपर लीक हो गया और अभी जब चार जून को रिजल्ट आया उसके बाद जो बाद उठी है देश की सबसे प्रिसीजियस परिक्षा उसका भी पेपर लीक हो गया और आखेकार ये पेपर लीक हो क्यों रहा है सचाई तो ये है कि ये सरकार पेपर लीक इसलिए करा रही है कि सरकार नौखरी नहीं देना चाहती रोजगार नहीं देना चाहती उन नौजमानों का भविस्ट नहीं बनने देना चाहती पिछले दस सालों की उपलब्दी बस इतनी रही है कि एक सिक्षा परिक्षा माफिया का जन्म हुआ है जिसने तथा कथित अमरित काल में वाओं के भविष्ट की आशाओं को ही जरूर आशाओं को ही जहर दे दिया है जो सरकार उमीद को मार दे वन तो वर्तमान को सुधार सकती है न भविष्ट को समार सकती है सरकार आशा का प्रतीक होनी चाहिए निराशा का नहीं जंता चाती कि हर समस्या के लिए बीते कलक की को जिम्धाय ठहराने के बहाने को सरकार छोड़े और आने वाले कलकी बात करे अगले हजार साल के जूटे सपने दिखाने वाले अगले महीने होने वाली परिच्छों के लीग नहोने की गारंटी कब लेंगे जनता अब न तो किसी बहकामे में आएगी और न किसी के वेहलाबे फुसलाबे में आएगी जो लोग कहते हैं कि अमरित काल की बात करने वाले जनता का जागरण काल आ गया है आज इस सदन में नए रानितिक जागरण के अनेक प्रतिनिदी बैठे हैं अब जब पुनर जर्मान अब जब बात होगी तो सची बात होगी और जनता को पूरी सचाई के साथ हम लोगनी जम्यदारी के साथ बात रखते हैं अद्देश मौदे एक जीत और हुई है एक जीत और अद्देश मौदे हुई है मैं जानता हूँ सत्ता पक्ष बैठे वाले लोग समझ गए हुँगे अद्देश मौदे जीत भारत के परिपक्ष मताता की लोगकांदिक समझ की जीत है और हम तो अद्देश मौदे यही सुनते आए हैं होई वही जो राम रची राखा यह है उसका फैसला अद्देश मौदे हुई वही जो राम रची राखा यह है उसका फैसला जिसकी लाठी में नहीं होती आवाज जो करते थे किसी को लाने का दावा वो हैं खुद किसी के साहरे के लाचार यह है उसका फैसला जिसकी लाठी में नहीं होती आवाज जो करते थे किसी को लाने का दावा वो हैं खुद किसी के साहरे के लाचार हम अयद्या से लाए हैं उनके फ्रेम का पैगाम हम अयद्या से लाए हैं उनके फ्रेम का पैगाम जो सच्चे मन से करते हैं सबका कल्यार सदियों में जन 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 गाता है जिनके गान अभेदान देती जिनकी मंद मंद मुस्कान मानवता के लिए उटता जिनका थीर खमान अद्देश मौदे जो असत्य पर सत्य की जीत का है नाम उफंती नदी पर जो बाने मर्यादा के बान वो है अबद के राजा पुरसोत्तम प्रभुराम हम अयोध्या से लाए हैं उनके प्रेम का प्रेगाम अद्देश मौदे कुछ बाते हैं अद्देश मौदे कुछ बाते समय और काल से परे होती है इसलिए आज यहां उत्देश के सदन में पढ़ा गया एक शेर यादा गया जो तब सही था अब और सही साबित हो रहा है इजाज़त हो अद्देश जी तो मैं अर्ज़ करूँ हजूरे अला आज तक हामोश बेटें इसी गम में हजूरे अला आज तक हामोश बेटे हैं इसी गम में मैं फिड लूट ले गया कोई जबकी सजाई हमने अद्देश मौद है मैं मोडल अफ कंड़क जब चुना हुआ लागू हुआ उस समय मैंने देखा कि कुछ लोगों पर महरबान रही सरकार और कमीशन भी कईस मौए बहुत डिटेल में नहीं जाना चाहता हूँ देख्श मौद हैं लेकिन कहीं न कहीं परश्चन उस संस्था पर भी लगा है और अगर उस संस्था पर परश्चन लगा है तो लगाने वाली सरकार की वज़े से लगा है इसलिए अगर निस्पक्ष होगी वो संस्था तो न केबल हमारा लोगतंत स्था होगा बलकि हमारे लोगतंत और मजबूत दुनिया में दिखाई देगा अध्यक्ष मौदे एबियम पे मुझे कल भी भरोसा नहीं था आज भी नहीं भरोसा मैं असी के असे सीड़ जी जाओं तब भी नहीं भरोसा और मैंने अपने चुनाओं में का था देख्ष मौदे एबियम से जीत करके एबियम हटाने का काम करेंगे ना एबियम का मुद्बा मरा है ना जाएगा खतम जब तक एबियम नहीं हटेगी हम समाजबादी लोग उस बात पर अडग रहेंगे उत्तर प्रदेश अद्दैक्ष महदे वो प्रदेश है जिसने सरकार बीजेपी की बनवाई एक बार नहीं दो बार बनवाई और उसी उत्तर प्रदेश के साथ कितना बड़ा भेदवाब उत्तर प्रदेश के साथ बड़ा भेदवाब मुझे याद है वो दिन जब प्रधान मंती जी एर फोर्स के सबसे भारी बहान हवाई जास से उतरे थे सड़क पर वो अलग बात है कि उस प्रदेश के मुख्य मंत्री उनके साथ नहीं बैठ पाये थे लेकिन वो एक्सप्रेस में जो बना था और आज भी जो उतरप्रदेश में बन रहे हैं वो उतरप्रदेश के बजट से बन रहे हैं लेकिन दिल्ली की तरफ से कोई एक्सप्रेस बे अभी नहीं दिया गया है ना केबल इंट्रासेक्चन में भेदवा हुआ है वलकि हमें याद है कि पधान मंती जी ने बड़े पेमाने पे गाउं गोद लिये थे और सोची है अगर देश के पधान संसर्द अगर किसी गाउं को गोद ले ले और उस गाउं की तस्वीर न बदले तो शायद मैं नहीं समझता हूँ कि किसी गाउं की तस्वीर दस साल में बदली होगी मुझे वो गाओं जिसको उन्होंने गोद लिया जो पिधार मन्ती जी की आदर सी होजना थी उसके तहर जो गोद लिया गया था गाओं वो पांच बर्स पहले खुब शोर हुआ था कि बनारश शहर की तरह डूमरी में चम चमाने लगे गया एक गाओं हाकिकत में कुछ नहीं हुआ उसकी दुर्दसा वैसी की वैसी है जैसे था गाओं वैसा ही का वैसा है तूटी सड़कें कच्ची पगड़ंडियां उखड़े और तूटे हुए इंट के खंजे बदहाल हैंड पंप पावर लूम और पंके के जाली के कार खाने को आखिर कब तक रफ्थार मिलेगी जो उस गाओं में काम होता था लोग करते थे खाली पड़े रसोई गैस के सिलिंडर अंदा धुंद बिजली कटोती के बीच इस गाओं के लोगों को हर सुबह मज़ूरी की कभी न खत्म होने वाली तलाश आखिर कब पूरी होगी तो सुचे एक गाओं की तस्वीर ये है जो गाओं कभी गोद लिया गया था उस गाओं की भी तस्वीर नहीं सुदर पाई है जो भाजपा के स्मास सिटी के जोटे सपने में गाओं के लिए कोई जगे नहीं है अपने गाओं गोद लेने की जो बात कही थी क्या वो भी जुमला था देखजी पता नहीं जिस गाओं को गोद लिया था उसका नाम भी किसी को याद है कि नहीं मैं नाम पूछ करके किसी को श्रमिन्दा नहीं करूंगा क्योंकि अगर नाम याद है तो ये तो और भी बुरी बात है कि अपने नाम याद रखने के बादू भी कुछ नहीं किया जिसे गोद लिया जाता है उसे अनात बनाकर छोड़ देना अच्छी बात नहीं है और अगर तस्वीर अद्धेश मोदे बदली हो दस साल में उन तमाम गोदली हुए गाओं की तो मैं सत्ता पश्क लोगों से कहुँँगा जरूर इस सदन में बात रख जरूर बताएं आप जो बात कभी अद्धेश मोदे कास सेंसस की उठी थी हम उस कास सेंसस की पक्ष में हैं कि बिना कास सेंसस के समाजी बिन्याज संब्ब नहीं है सब को हग दिलाँ पाना मुश्किल है अद्धेश मोदे राश्पती जी के अभाशन में अगनी वीर को लेकर के जो चिंता विपश्टी थी और देश के नौजमानों के थी वो चिंता वैसी की वैसी बनी है अद्देश मोदे मैं ये कहना चाहता हूँ मैं खुद मिलिटी स्कूल से पढ़ा हूँ मेरे साथ के बहुत बड़े पैमाने पे लोग फौज में बता पाएं लेकिन दवी जुमान में उन्हों नहीं कहा है कि देश की सुरच्चा के साथ अगनी वीर जैसी वेवस्ता लागू करने से समझाता हो रहा है अद्देश मोदे किसी भी देश की सबसे बड़ी प्रातिमिक्तागर कोई है तो वो देश की सीमाओ की सुरच्चा है अगनी वीर जैसी वेवस्ता से कभी संबब नहीं है अद्देश मोदे हम अगनी वीर वेवस्ता को कभी सुखार नहीं कर सकते है आज नहीं कल कर नहीं बाद में जब कभी भी सत्ता में इंडिया गड़ बंदन आएगा अगनी वीर विबस्ता हमेशा हमेशा के लिए का कम जाए अद्देक्श मोटे जिन्हों ने कहा कि हम आए किसानों की दोगुनी कर देंगे आज किसान पूरा देश का देख रहा है कि उसकी आए कहा दोगुनी हो गए और जिस तरह महंगाई बड़ी है सरकार बताए कि महंगाई इस बढ़ें पे उसकी आए कितनी होनी चीए और जो इंट्फरसेक्शर की बड़ी बातें की गई थी कि MSP लागू करने के लिए एडिकल्जर्स सेक्टर का इंट्फरसेक्शर तयार होगा लेकिन जहां तक मैंने उत्त पदेश में देखा है सरकार की तरफ से एक भी मंडी दस साल में बनी हो तो जरूर सरकार बताए जो सरकार मंडी नहीं मना सकती है उस पे MSP का भरुसा कैसे कर सकते हैं जोनोंने MSP का भरुसा दिलाया था हम अद्धेश मौदे आपके मादलम से यही कहेंगे कि जो राश्पती के वाशन में लीगल गारंटी MSP को मिलने चाहिए थी वो क्रॉप्स को नहीं मिली है ना केबल फसलों को मिले बड़की हॉर्टी कल्चर क्रॉप्स को भी MSP देने का फैसला हो जिससे कि हमारा किसान खुशाल हो सके साथी साथ OPS की बात अविवाशन में नहीं आई है Old Pension Scheme लागू हो जिससे हमारे तमाम सरकारी कर्मचारियों का भबिस बन सके और देश की एक बड़ी आबादी जहां से में छुन करके आता हूं उत्तरपदेश जहां बुनकर नकेबर उत्तरपदेश बलकि देश के कौने कौने में बुनकर समाज की लोग बड़े पहमाने पर रह रहे हैं लेकिन बुनकरों को जो सुबधाय मिलनी चाहिए वो भी सरकार में नहीं मिल पा रही हैं जो प्रदेश सरकारों ने कभी बुनकरों के लिए योजनाय चलाई थी वो भी अद्धेश मौदे बंद कर दी हैं मैं अंत में इतना ही कहना चाहूंगा कि इस सरकार ने नौजमानों को नौकरी नहीं दी है नौकरी और रोजगार उनसे च्छीने है बहुत नौकरी च्छीनी है इसलिए मैं कहना चाहता हूँ अद्धेश जी इसलिए मैं कहूँगा कि आपके राज में नौकरी की उम्मीद है न रोजगार क्योंकि आपने छोटे कारवाई तक को इतना छोटा बना दिया है कि न तो वो अपना फेट भर सकता है न किसी को नौकरी पर रख सकता है जो कुछ पद निकलते भी हैं तो उन पर लेटरल इंडी के नाम से पिछले दरवाजे से कुछ खास संगी सातियों को रख लिया जाता है आरश्ण का हक नौट फॉंट सुटेवल के नाम पर हरपा जा रहा है और अद्देख्श मोदे आरश्ण के साथ इतनी खिलबार किसी सरकार ने ने की होगी जितनी खिलबार इस सरकार ने की है जहां सरकारी नौक्रियां नहीं दी जा रही है और सरकारी नौक्रियां इसलिए नहीं दी जा रही है क्योंकि उन्हें आरश्ण देना पड़ेगा जिस प्रदेश से मैं आता हूँ जिस प्रदेश से मैं आता हूँ वाँ सबसे बड़े पेमाने पे नौजमान बिरोजगार है और पिछले दस साल में जो कुशन जो पेपर उन्होंने लीड कराए है वो इसलिए कराए हैं क्योंकि नौकरी नदेनी पड़े और अगर नौकरी देनी पड़ेगी तो उन्हें आरशर भी देना पड़ेगा यह जान बूच करके सरकार नौकरी और आरशर के साथ किलबार कर रही है मैं अद्धिक्ष मोदेश आंत में इतना ही कहना चाता हूँ आशा है यह सरकार तब तक चलेगी तब तक उसके केंद में इस देश का हरे गरीब सोशित वंचित फीरित पिश्रा दलित अल्पसंग का आदिवासी महला युवा छोटा कारुवारी इमानदार नौकरी पेशा आम आदमी और कमचारी अधिकारी मज़ूर और किसान होगा नाकी धनवान होगा और शासन के आधार पे समधान होगा वा जूमलों की जगे सच में महगाई विरुजगारी भष्टाचार गरीवी भुकमरी संपताई इंसा दलित वा महला उत्पिधन समाजिक अन्याई जैसे मूल भुत मुद्दों का समाधान होगा और भोजन विजली पानी दवाई पढ़ाई जैसी बन्यादी जरूरतों के लिए कागजी उजनाव की जगे सच में इंतजान होगा मैं एक बार फिर उत्तर प्रदेश की समझदार जनता द्वारा सबसे बड़ी पार्टी चुने जाने के साथ साथ इंडिया गड़बंदन समाजवादी पार्टी एक उन्याई इसको सबसे ज़्यादर सीटें जिताएं उसके लिए मैं उत्तर प्रदेश की जनता करें